पत्थर पर एक इबारत जड़ जाए, इसके लिए आदमी ज़िंदगी भर जतन करता है। जब जतन पूरे होते हैं, ज़िंदगी पूरी होती है, तो पत्थर कई दफ़ा गवाही के लिए बचे रहते हैं। नमस्कार, मेरा नाम सौरभ द्विवेदी है। ये The Lallantop की चुनावी यात्रा है, चुनाव Bihar में है और फिल वक्त हमारा ठिकाना है सासाराम में। सासाराम Sher Shah Suri की नगरी। हम लोग ये आपको रजत जी दिखाइए ज़रा, सूर्यास्त के समय आपका फेवरेट पहर, Sher Shah ka Maqbara. और इस मकबरे के बारे में, Sher Shah Suri के बारे में और सासाराम Rohtas ज़िला, उसके पुरातात्विक और ऐतिहासिक महत्व के बारे में बात करने के लिए हमारे साथ हैं यहाँ के स्थानीय इतिहासकार श्याम सुंदर तिवारी जी।
जी।
बहुत बहुत स्वागत है। आइए तो फिर हम लोग चलते जाएं, देखते जाएं और बताते भी जाइए।
जी धन्यवाद। जी।
तो ये किस चीज़ का बना हुआ है, चलते चलते बात करेंगे।
जी देखिए, ये जो मकबरा है Sher Shah Suri का, और अभी हम लोग जो प्रवेश करने जा रहे हैं जिस छोटे मकबरे में, यह उनके दरबान का मकबरा है।
हाँ जी। जी, ये वाला।
ये मकबरा।
तो पहले दरबान का, फिर राजा का।
फिर अब ये 35 फीट वर्गाकार ये मकबरा है।
ये वाला।
जी, 35 फीट वर्गाकार मकबरा है।
हाँ,
और मकबरे के अंदर आप देखिएगा कि उनके दरबान का जो है मज़ार है।
ये आइए आइए, चलते रहिए जी।
जी। तो Sher Shah Suri के बारे में आप समझ लीजिए कि वह कैसा शासक रहा होगा, कैसा बादशाह रहा होगा, जो अपने मकबरे से पहले अपने दरबान का मकबरा जो बनवाता है। और यहाँ से आ, हम लोग चलें मकबरे की ओर। और तालाब जी 22 एकड़ में फैला हुआ यह तालाब है।
चारों तरफ तालाब, बगीचा, बीच में मकबरा।
और जी 22 एकड़ है, लगभग 1100 फीट लंबा पूरब से पश्चिम की ओर और लगभग पौने नौ सौ फीट चौड़ा उत्तर से दक्षिण की ओर है यह मकबरा।
बाईस एकड़ है ये। हाँ,
और इसमें बराबर पानी भरा रहता है। तो ये पानी आने की व्यवस्था अंग्रेजों द्वारा की गई है इसमें।
ये पानी कहाँ से आता है? अच्छा।
जी, ये नहर जब निकली, सोन नहर प्रणाली जब निकली, तो इसमें पानी आने की व्यवस्था की गई।
जी जी, अच्छा।
और आपसे बतला रहे हैं कि अभी आप जो देख रहे हैं जिस पुल को, ये पुल अब नीचे हो गया है, लेकिन जिस समय ये शेर शाह का मकबरा बना था तो यहाँ से लेकर के वो जो सीढ़ियाँ हैं वो सीढ़ियाँ नहीं थीं, बल्कि ये पुल बिल्कुल बराबर था, यहाँ से वहाँ तक ये हाँ ध्वस्त हो गया था।
जी, अच्छा। हम्म हम्म, हाँ, बैठ गया बाद में,
तो अठारह सौ बयासी ईस्वी में कनिंघम ने इसको जो है इसकी मरम्मत करवाई और पुल को जोड़ा। पहल हाँ जी, नहीं ये पुल तो था, इसमें तीन पाए थे और ऊपर ऊपर पुल बना हुआ था, जैसे पुल होता है नदियों पर, लेकिन पिलर दे करके था, लेकिन वो पिलर ध्वस्त हो गया था।
और तभी ये तालाब दो हिस्सों में हो गया। अच्छा अच्छा, पिलर देके था।
और आप जो ऊपर में गुंबद देख रहे हैं, गुंबद के ऊपर जो कलश आमलक है जो अभी देख रहे हैं आप, यह भी अंग्रेजों को का बनवाया हुआ है।
अच्छा जी,
पहले वहाँ पर छतरी थी, जो छतरी ध्वस्त हो गई थी, तो उसी समय अठारह सौ बयासी ईस्वी के आसपास इसको कनिंघम ने जब मरम्मती कराई तब इसको बनवाया गया था।
एक चीज़, दो चीज़, दो सवाल है मेरे।
जी।
आ, एक सवाल तो जो जैसे अभी विधायक जी से बात हो रही थी तो उन्होंने चर्चा की कि भाई शेर शाह तो अपेक्षाकृत युवा था जब मारा गया।
हम्म हम्म।
हमारे यहाँ महोबा के पास कालिंजर है, कालिंजर के किले की घेराबंदी में मारा गया।
हम्म हम्म
तो ये मकबरा शेर शाह ने बनवाया कि बाद में उसके वारिसों ने बनवाया?
जी नहीं, ये शेर शाह जब बिहार का बादशाह बना तो उसने अपने पिता का मकबरा, आप देख सकते हैं यहाँ से अभी नहीं दिखाई पड़ रहा है, आप ऊपर से देखेंगे, ये अपने पिता का मकबरा पहले बनवाना शुरू किया।
जी। हाँ। हाँ। आइए आइए, चलो चलो वहीं से देखेंगे ऊपर।
और जब वह बादशाह बना तो उसने अपने मकबरे को बनवाना शुरू किया।
हम्म।
जब भारत का जी जीते जी अपना मकबरा बना बनवाना शुरू किया, लेकिन कालिंजर में जब 22 मई 1545 ईस्वी को विस्फोट में वह मारा गया, उस समय तक इसका गुंबद जो है अपूर्ण था, ये पूरा नहीं हुआ था।
जीते जी अपना मकबरा। हम्म। अच्छा। हम्म।
उसमें आप शिलालेख है जो इस्लाम शाह का लिखवाया हुआ है कि बादशाह के मरने के तीन महीने बाद तब जो है ये गुंबद पूर्ण हो पाया, ये इस्लाम शाह ने पूरा कराया।
हम्म। हम्म।
केवल गुंबद और सारा जो स्थापत्य आप देख रहे हैं यह पूर्ण हो चुका था।
हम्म।
और यही नहीं, आ, इस चूँकि ये Sher Shah Suri की ही नगरी नहीं बल्कि सूरी वंश के उत्थान की कहानी यहाँ से शुरू होती है, सासाराम से, सहसराम से।
हम्म। हम्म। हम्म।
और आपसे बतलाएं कि चौदह सौ निन्यानवे ईस्वी में उनके पिता हसन खां सूरी को सहसराम की जागीर मिली थी।
हम्म। हम्म।
और इसके बाद
किसने दी थी? सल्तनत काल में।
हाँ, सिकंदर लोदी ने, सिक, जी जी आ, सिकंदर लोदी के द्वारा दी गई थी।
लोधी वंश था तब तो। हाँ। हम्म।
और इसके बाद ये लोग आए यहाँ पर, तो पहले अपना बसेरा बनवाया, जिसको कि पुराना किला कहा जाता है, यहाँ पर शहर के बीचों बीच है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और उसके बाद जब बिहार का बादशाह बनने का जैसा हमने जिक्र किया कि उसने अपने पिता का मकबरा बनवाया हसन खां सूरी का, जिसको सूखा रोजा कहा जाता है।
हम्म। सूखा रोजा।
जी, आप सामने देख सकते हैं वो सूखा रोजा।
रजत जी, वो पेड़ के झुरमुट के पीछे आपको एक गुंबद नजर आ रहा है, हाँ? ना आ रहा हो तो इस पे चढ़ जाइए, दिख जाएगा। और ऊपर से मेरे ख्याल से और स्पष्ट होगा।
हाँ जी, वह सूखा रोजा था जी।
अच्छा, ऊपर से दिख जाएगा, ऊपर से। हाँ, फिर
और ये उसका अपना मकबरा ये है।
अच्छा, ये मकबरे का स्थापत्य क्या है, जरा इसके बारे में बताइए।
जी जी, ये मकबरा पठान वास्तुकला का है, चूँकि पठान वास्तुकला लो, जी जी लोधी लोधी गार्डन में आप देख सकते हैं जी सी हाँ, सिकंदर लोधी का।
पठान वास्तुकला, इसके और नमूने क्या देखने को मिलते हैं? जी जी, वहाँ पे भी ऐसी गोल छतरी रहती है।
और उसी समय अष्टकोणीय जो मकबरे लोधी काल में ही बनने शुरू हुए थे, जो पठान वास्तुकला जिसको कहा जाता है।
हम्म। जो ऊपर आठ ये छतरियां हैं, इसको अष्टकोणी बोलते हैं।
जी जी, आठ, हाँ, अष्टकोणी, अष्टपहलदार है। ये पूरा मकबरा जो है अष्ट पहलदार है और इसमें मकबरे के बीच बीच में हर मंजिल पर छोटी छोटी छतरियां होती हैं और मकबरे के चारों ओर बरामदे होते हैं।
अच्छा।
इसी को पठान वास्तुकला कहा जाता है।
अच्छा।
मकबरा बीच में, उसके चारों तरफ बरामदा और बरामदे के ऊपर छोटी छोटी छतरियां होती हैं, यही पठान वास्तुकला है।
हम्म।
और पठान वास्तुकला का ये चरमोत्कर्ष है, ये जो Sher Shah Suri का जो मकबरा है, क्योंकि इसके बाद जो मकबरे बने, इससे हालांकि विशाल बन रहे थे।
हम्म।
इस्लाम शाह स्वयं अपना मकबरा यहीं पर बनवा रहा था।
कहाँ पे?
ये तकिया में है, यहीं सासाराम में।
हम्म। कंप्लीट हो गया कि वो अधूरा है?
जी नहीं, अधूरा है, अधूरा है
अच्छा, वो जो गुंबद नजर आ रहा है वो शेरशाह के पिता का है।
जी। वह गुंबद जो है हसन खासूर, हसन खासूर का वो मकबरा है।
क्या नाम था? हसन खान सूरी। तो वो यहाँ का रियासतदार था और शेरशाह फिर जीतता चला गया दिल्ली तक।
जी जी, जीत करके गया यहाँ से।
हम्म।
और ये जो मकबरा आप देख रहे हैं, आप नीचे देखिएगा 243 फीट ये वर्गाकार जो है, 243 फीट वर्गाकार ये इसका चबूतरा है नीचे का।
हम्म। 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 इसको रजत जी अभी तो आप पेन शॉट ले सकते हैं ना, ये वर्गाकार जिस पे हम खड़े हैं प्लेटफॉर्म पे।
जी, ये वर्गाकार जी, जिस प्लेटफॉर्म पर आप खड़े हैं ये 243 फीट वर्गाकार है।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
उसके ऊपर जो जो ये ऊपर देख रहे हैं आप, यहाँ से देख सकते हैं, ये नीचे का जो भाग है ये 243 फीट वर्गाकार है।
हाँ। दिखाइए। हाँ। अच्छा।
लेकिन इसके ऊपर ऊपर ये 22 फीट जो ऊंचा भाग है जी, दीवार, वो 22 फीट ऊंचा भाग जो है ये पूरब से पश्चिम की ओर 216 फीट है और उत्तर से दक्षिण की ओर 212 फीट है।
ये दीवार। अच्छा।
हाँ, तो कुल मिलाकर के पानी की सतह से लेकर के और मकबरे तक की ऊंचाई जो है वो 30 फीट लगभग इसकी ऊंचाई होती है।
हाँ। अच्छा।
जी। और इसके बाद जब हम लोग चलते हैं तो जैसा हमने बतलाया कि ये मकबरा जो है अष्टपहलदार है और इसके ये नया जो है इसमें प्रयोग किया था से
हाँ हाँ। ये तो लग रहा है जैसे पुनर्निर्माण हुआ, संरक्षण उसमें बनाया गया, टूट गया था क्या ये गेट?
जी जी जी, टूट नहीं गया था, प्लास्टर झड़ गया था।
अच्छा।
जी, तो ये जो जी एएसआई के अंडर में है और इसने एक नया प्रयोग किया।
एएसआई के अंडर में आता है? जी।
उसमें नीचे भी पहले क्या था, सिकंदर लोदी के मकबरे तक आप देखिएगा कि ऊपर में बुर्जियां हैं, हर मंजिल पर बुर्जियां हैं, दो मंजिल है, ये तीन मंजिल है।
हाँ। हाँ।
और इसमें जो है नीचे भी प्लेटफॉर्म पर भी जो बुर्जियां बनी हैं वो भी अष्टपहलदार हैं।
अच्छा। ये सामने जो बनी है रजत जी, ये सामने जो बुर्ज है वो दिखाइए।
जी, सामने जी। और ये जो है कुल मिलाकर के तीन मंजिला जो ये इमारत बनती है, ये बाहर से देखिएगा जो छोटी छोटी छतरियां होती जाती हैं क्रमशः ऊपर की ओर, ये बहुत ही खूबसूरती प्रदान करती हैं इसको।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
और कनिंघम ने कहा था कि इसमें जो है तुगलक कालीन जो धार्मिक स्थापत्य था उसकी गंभीरता और शाहजहाँ कालीन जो कामनीयता है वो दोनों का सम्मिश्रण है इस स्थापत्य में।
जी। हम्म। अच्छा।
और ये जी आप
तो ये जी। थोड़ा और ये ये पहले क्या पूरा कलरफुल था? ये देखिए ऊपर जो नीला रंग दिख रहा है, दिख रहा है रजत जी वो ऊपर?
नहीं, पहले पहले जो है ये पूरा प्लास्टर था। आप देख रहे हैं ऊपर जो है इसमें आ, वो नक्काशी की गई है, नक्काशी के अंदर जो है उसमें फिट किया गया है, शीशा बिठाया गया है।
ये तो पहले जो ओरिजिनल फॉर्म में था तब ये कलरफुल था,
जी हाँ, कलरफुल था। ये पूरा मकबरा जो है प्लास्टर था, लेकिन वो बहुत बहुत जी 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 बहुत नीला और फिरोजी उसमें है।
तब तो बड़ा खूबसूरत दिखता होगा, नीला सा है, नीला फिरोजी।
और ये जो है बहुत ही खूबसूरत मकबरा था। लेकिन
देखिए जैसे आगा खान ट्रस्ट ने हुमायूं के टूम को रिस्टोर कर दिया, वैसा अगर कुछ काम यहाँ पर हो तो ये जो हम लोग बार बार कहते रहते हैं कि बिहार में पलायन की बात, बिहार में रोज़गार की बात, तो बिहार की ये एक बड़ी पूंजी है कि बिहार में tourism से जुड़ी बहुत सारी चीज़ें हैं जिन पर उतना ध्यान नहीं दिया जा रहा जितना दिया जाना चाहिए था।
जी। जी जी जी
थोड़ा ये इस डिज़ाइन के बारे में बताएंगे, ये जो इसको सपोर्ट देने के लिए इसको क्या बोलते हैं शैली को,
जी वो
मेहराबदार जो ऐसे दिया है।
जी वो इसमें एक तरह से वो पटिया लगा करके उसको सपोर्ट देने के लिए जो छज्जा निकला है उसको सपोर्ट देने के लिए वो बनाया गया है।
अच्छा, आइए चलते हैं।
जी। और इसमें आप देखिएगा कि हर चूँकि अष्टपहलदार है जैसा कि आप देख रहे हैं, और उसके अलावे इसमें 10 फीट चौड़ाई चौड़ी चौड़ा बराम बरामदा है और 22 फीट ऊंचा है।
हाँ जी। जी। जी।
और बरामदा जो मेहराबदार बनता है, तीन तीन मेहराबें बनती हैं एक एक पहल में।
हाँ, ये तीन मेहराबे हैं रजत जी, ये जो तीन दरवाजे आपको दिख रहे हैं इनको मेहराब बोलते हैं।
जी, तीन मेहराबें हैं। जी जी हाँ जी, तीन मेहराबें हैं। इसके ऊपर आप देखिएगा कि कमल का फूल ऊपर आप देख सकते हैं, ये कमल के फूल बने हुए हैं, पान के पत्ते हैं।
जी। इसको कई लोग कहते हैं कि इस्लामिक उसमें तो कमल का फूल है नहीं,
जी देखिए इसमें हाथी भी बना हुआ है भी, हाँ भी जी इसमें भी भीतर आप देखिएगा हाथी भी बना हुआ है।
ये क्या इंडो इस्लाम, हाँ हाथी भी मूर्ति नहीं होता है। हाँ, तो ये क्या इंडो इस्लामिक है?
लेकिन हाँ, लेकिन ये इंडो इस्लामिक है। और इंडो इस्लामिक नहीं बल्कि शेर शाह पर जो सासाराम में प्रभाव पड़ा शेर शाह के ऊपर यहाँ की संस्कृति का, उसका ये बहुत बड़ा प्रभाव है।
जी।
आप देखिएगा कि शेर शाह के विजय में या शेर शाह के बादशाह बनने में राजा गजपति सिंह उनके इतने अच्छे मित्र थे कि हर समय उन जी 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 राजा गजपति सिंह बराबर उनके साथ रहे।
हम्म। जरा विस्तार से बताइए इस दोस्ती के बारे में, कौन सी लड़ाइयाँ लड़ी उन्होंने, कहाँ के राजा थे?
हाँ, ये भोजपुर के राजा थे।
जी।
<clears throat> लेकिन हालांकि उनका उल्लेख नहीं मिलता है, लेकिन उनका जो प्रभाव था,
तो फिर आपका ये कहने का आधार क्या है?
आधार है, इतिहास में है नाम, भोजपुर का जो इतिहास है उसमें है।
हम्म।
तो ये कहने का मतलब कि उन लोगों के साथ जो यहाँ पर हिंदू मुस्लिम कल्चर और उस समय जो उसने देखा यहाँ पर, उसका बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा है शेरशाह के ऊपर।
हम्म।
और आप चूँकि सहसराम जो नगर था, ये बहुत ही प्राचीन नगर है,
अच्छा, सासाराम से पहले इसका नाम सहसराम था।
सहसराम था। जी जी, सहसराम के पीछे ये कहानी है कि यह सिद्धाश्रम है।
सहसराम के पीछे क्या कहानी है? अच्छा।
जी, ये वास्तव में आ, ये बहुत ही प्राचीन नगर है। और आपसे बतला दें कि दुनिया का सबसे प्राचीनतम जीवंत नगर है।
हम्म।
दुनिया का, लेकिन लोग जानते नहीं हैं।
अच्छा।
अब कहिएगा
तो ये तो बात बनारस के लिए कही जाती है।
नहीं, ये सासाराम है। और कह, कहिएगा कैसे?
कैसे?
आप देखिए यहाँ पर आसपास जो अभी बनारस की जो खुदाई हुई है उसमें गुप्ता और उसके पहले तक काल जाता है, अधिक से अधिक मौर्यन तक आप कह सकते हैं, उसके आगे नहीं जा पाता है।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म।
लेकिन अभी तक जो खुदाई में अवशेष मिले हैं, लेकिन आप सासाराम के दो तरफ जो पहाड़ियां हैं, पूरब तरफ और दक्षिण तरफ, इन पहाड़ियों में मध्य पाषाण कालीन मानव के अवशेष हैं।
हम्म। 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 अच्छा।
अभी भी शैल चित्र हैं। आप जा करके यहाँ पर पहाड़ी है कैमूर की पहाड़ी में, बिल्कुल जो सासाराम की पहाड़ी है, कैमूर की पहाड़ियों में तो है ही, सासाराम की पहाड़ी में जो बिल्कुल आपके बगल में है, इस शहर के बगल में है, वहाँ पर आदि मानव के शैल चित्र हैं और वे शैल चित्र कम से कम दस हजार बरस पुराने हैं।
कैमूर की पहाड़ियों में वो शैलचित्र हैं। जी जी। जी जी। हाँ। क्या बात।
तो दस हजार बरस से यहाँ पर एक संस्कृति विकसित होने लगी थी, एक सभ्यता विकसित होने लगी थी। और आपसे बतला दें कि इस शहर के दो तरफ अभी खुदाई हो चुकी है सेनुवार की। सेनुवार एक ऐसी जगह है जहाँ पर कि नवपाषाण कालीन अवशेष मिले हैं। वहाँ पर खुदाई कराई गई प्रोफेसर बीपी सिंह द्वारा, जो बीएचयू के थे, और वहाँ पर ये अद्भुत जगह है वो, तो बिल्कुल बगल में है, यहाँ से छः सात किलोमीटर है।
अच्छा।
और इसके अलावे यहाँ पर सोनवागढ़ है, वहाँ पर भताड़ीगढ़ है, यहाँ पर ताम्रपाषाण कालीन अवशेष मिले हैं। तो कहने का मतलब है कि मध्य पाषाण काल से लेकर के जो एक सभ्यता संस्कृति यहाँ पर विकसित होने लगी, वो कंटिन्यू आज तक कर रही है।
हम्म।
और अशोक का जो लघु शिलालेख है वो आपको है, लेकिन उसके पहले
हम्म। वो अशोक का लघु शिलालेख वो जो पहाड़ी है वो उस पे है।
वो पहाड़ी है उस पर है
रजत जी वो पहाड़ी दिखा सकते हैं क्या? इधर आइए, वो दिख रही है आपको? हाँ ऊपर
जी, वहाँ पर अशोक का लघु शिलालेख है।
क्या लिखा है उस शिलालेख पे?
उसमें लिखा है कि जो जी ब्राह्मी लिपि है उसकी, उसमें लिखा है कि, और प्राकृत भाषा है, लिखा है कि जो देवता हैं अब तक जो माने जाते रहे हैं, अब झूठे सिद्ध कर दिए गए हैं।
ब्राह्मी लिपि में है। हम्म। हम्म। हम्म।
उसका मूल रूप हम बतला रहे हैं।
हम्म।
और ये जो है संघ में लोग दीक्षित हो रहे हैं और ये हमको दो सौ छप्पनवीं रात्रि व्यतीत हम कर रहे हैं अब तक संघ में आए हुए, मतलब कि जी जी दो सौ छप्पनवीं रात्रि वो उसमें उल्लेख है।
हम्म। बौद्ध धर्म स्वीकार करने के बाद का ये अभिलेख है। हाँ। हम्म। हम्म।
उसके पहले अगर हम देखें तो ये सिद्धाश्रम की जो हम चर्चा कर रहे थे, ये सिद्धाश्रम से ही नाम बदल करके सहसराम हुआ है।
जी।
अब सिद्धाश्रम जो है उसका उल्लेख पुराणों में है और सिद्धाश्रम जो है कहा गया है कि भगवान विष्णु ने एक सहस्र वर्ष तक तपस्या की थी यहाँ सिद्धाश्रम में।
अच्छा। हम्म।
और उन्होंने यहीं पर वामन अवतार हुआ था।
अच्छा।
जी, और वो जगह है आज भी अनंत टीला के नाम से यहाँ पर सहस अनंत टीला के नाम से जाना जाता है, सहसराम के दक्षिण साइड में है।
इस अच्छा। अनंत टीला। अच्छा, एक बात बताइए श्याम सुंदर जी कि इतना सब यहाँ पे ऐतिहासिक चीज़ है, टूरिस्ट कितना आता है?
जी जी।
खूब आता है सासाराम में या कम आता है बाहर का?
टूरिस्ट देखिए जो होना चाहिए प्रचार प्रसार और जिस रूप में
हम्म अब जैसे ये लिख गई हैं सपना संग प्रिंस हैं, तो ये सब इतना ख़राब कर रहे हैं सब लोग अपना अपना धरोहर ये है।
जी जी जी
हमारा भी सपना है कि धरोहर पे कोई सपना अपना नाम ना लिख जाए,
जी। तो ये जितना प्रचार प्रसार होना चाहिए, अब यहाँ के लोगों को ही नहीं पता है कि ये जो बगल में पहाड़ियाँ हैं पूरब साइड में, वहाँ पर मध्य पाषाण कालीन शैल चित्र हैं,
तो उनको संरक्षित नहीं किया गया या उनका प्रचार प्रसार नहीं किया गया?
संरक्षित नहीं किया गया। अरे आपसे बतलाएं कि संरक्षित भारतीय पुरातत्व संरक्षण विभाग द्वारा तो है आपको अशोक का जो शिलालेख है, लेकिन वो संरक्षित नहीं है, आज वह संरक्षित नहीं है।
हम्म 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 हम्म
तो कहने का मतलब है कि अगर संरक्षित नहीं किया गया तो कुछ दिनों में वह विनष्ट होने की स्थिति में है।
हम्म
तो इसलिए आज यहाँ ज़रूरत है कि संरक्षित किया जाए, इसका प्रचार प्रसार किया जाए।
हम्म
और सिद्धाश्रम की हम बात कर रहे थे तो वाल्मीकि
हम्म ये अंदर तो बहुत सारे, मैं वापस वापस आऊँगा सिद्धाश्रम पे, ये अंदर तो बहुत सारे वो दिख रहे हैं,
जी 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 बहुत सारे उसमें मज़ार हैं।
थोड़ा सा किनारे हो जाइए। और हाथ नहीं मिलाना है, कोरोना चल रहा है, मास्क कहाँ है? आप पूछिए हमारा कहाँ है? जेब में है, सभी लगा लेंगे, आप भी लगा लीजिए। हाँ बताइए, ये इतना अंदर तो बहुत सारे हैं,
जी जी, अंदर बहुत सारे हैं, इनमें परिवार नहीं है, इसमें रोशनी की व्यवस्था नहीं है।
इतना अंधेरा क्यों? अंदर रोशनी की व्यवस्था नहीं है कुछ? हम्म
इसमें आप देखेंगे कि पीछे में ये पश्चिम साइड में मिंबर बना हुआ है, उसी पर शिलालेख है जिसमें इस्लाम शाह ने लिखवाया है।
ये वाला कहाँ पे?
जी जी, वहाँ पर है कि शेर शाह बादशाह के मरने के तीन महीने बाद ये जो है अगस्त में 16 अगस्त को, माने आज के अगर तारीख में वो आ, देखा जाए तो यह मकबरा पूर्ण हुआ था।
अच्छा आइए, ये है शिलालेख।
जी, ये शिलालेख है।
यहाँ तो आवाज़ गुंबद की वजह से इको भी हो रही है।
जी जी
ये लिखा हुआ है, ये फारसी में लिखा है।
जी, फारसी में लिखा हुआ है। इसमें कुरान की आयतें भी हैं और शिलालेख।
देखिए ये कैलीग्राफी का नमूना कैसे पत्थर पर उत्कीर्ण किया गया है।
जी
आप जो लोग शुरुआती जानकारी ना रखते हो उनको बता दें कि चूँकि इस्लाम में ईश्वर का या पैगंबर का चित्र बनाने की मनाही है, इसलिए जो कलाओं का प्रकटीकरण होता था वो कुरान शरीफ की आयतों को कितने सुंदर ढंग से लिखा जा सकता है।
तो सुरुचि वैसे प्रकट होती थी। तो आप जब भी कैलीग्राफी देखें तो उसके पीछे के इस आग्रह को याद रखें। बाकी सुधीजन इस पर ज़्यादा बता सकते हैं। ये जो ब्लू कलर था इसके कुछ अवशेष अभी भी बाकी हैं। तो अपने ओरिजिनल स्वरूप में ये पूरा नीला था अंदर बाहर से।
जी, नीला था। आप एक चीज और देखेंगे, ये जो उजला आप दिखा सकते हैं इसको, जब कनिंघम आए थे तो इतनी मिट्टी भर चुकी थी,
अच्छा, यहाँ यहाँ तक मिट्टी थी,
यहाँ तक मिट्टी थी, वही आज तक दिखाई पड़ रहा है। ये सफेद,
मतलब ये गुंबद सीढ़ियों समेत पूरा दबा हुआ था मलबे में।
हाँ दबा हुआ था, इतनी मिट्टी भर चुकी थी और इसका हाल बिल्कुल खस्ता हाल था। और यहाँ जो देख रहे हैं ये 24 कब्रें हैं, कुल मिलाकर के 24 कब्रें हैं।
हम्म।
इसमें पुरुष और महिलाओं की कब्रें हैं, उनके परिवार के सदस्यों की।
ये बताइए कि शेरशाह तो वहाँ कालिंजर में मारे गए थे, क्या थी वो पूरी घटना, जरा बताएंगे विस्तार से?
जी जी, वो 22 मई 1545 की घटना है, जबकि बारूद फट, जी
हम्म। थोड़ा ऊपर दिखाइए रजत जी, देखे दिखा सकते हैं कुछ?
101 फीट की ऊंचाई है इसकी। और आपसे बतला रहे हैं कि जो ये गुंबद है वो ताजमहल से 13 फीट चौड़ा है व्यास में।
बिल्कुल
जी, साढ़े इकहत्तर फीट भीतर से व्यास है इस मकबरे का।
दिख रहा है थोड़ा बहुत ऊपर तक। हाँ दिख रहा है, आइए। हाँ तो आप मुझे कालिंजर की लड़ाई के बारे में बता रहे थे, किसके बीच वो लड़ाई हुई, क्या हुआ?
जी जी जी।
इधर आ जाइए, इधर।
और वहाँ पर जब कालिंजर में मारे गए शेर शाह, तो उसके बाद उनको
नहीं, वो लड़ाई किसके साथ हो रही थी, क्या प्रयोजन था, तो कुछ उसका इतिहास बता सकते?
जी लड़ाई था, कालिंजर का किला जीतने के लिए वो लड़ाई चल रही थी।
हम्म। हम्म।
और ये जो है वहाँ पर वो जो मारे गए, तो चूंकि बारूद का विस्फोट हुआ था, उसमें बिल्कुल उनकी अस्थियां या पूरा शरीर जो है क्षत विक्षत हो गया था।
हम्म। अस्थि पंजर बिखर गए सब।
जी, बिखर गया था। तो तत्काल जो है वो इंतजार किया गया। इस्लाम शाह चूंकि रीवा में थे, आ, सलीम शाह नाम था उनका, बाद में इस्लाम शाह के रूप में वो प्रसिद्ध हुए। तो वो सलीम शाह के आने का इंतज़ार और उनके बड़े पुत्र जलाल खां के आने का इंतज़ार हो रहा था, लेकिन इस्लाम शाह, सलीम शाह पहले पहुंच गए और वहाँ पर दफन किया गया। बाद में जब यह मकबरा पूर्ण हो गया तब जा कर के शेर शाह की अस्थियों को ला करके यहाँ पर दफन किया गया है।
हम्म। अच्छा।
जी, ये जो आप बरामदा देख रहे हैं 22 फीट की ऊंचाई है और 10 फीट की चौड़ाई है इसकी।
हम्म। ये पत्थर कौन सा है?
जी, ये नहीं चुनार का पत्थर नहीं है, यहाँ स्थानीय पत्थर है।
ये चिनार वाला पत्थर है क्या?
ये बलुआ पत्थर कैमूर पहाड़ी का ही पत्थर है ये।
कैमूर पहाड़ी का पत्थर है।
जी, कैमूर पहाड़ी का पत्थर है। और जी जी
हम मनेर में आ रहे थे, मनेर में एक दरगाह थी, तो वहाँ में चुनार वाले बलुआ पत्थर का इस्तेमाल हुआ था, पर ये कैमूर पहाड़ी का है।
जी जी, कैमूर पहाड़ी का स्थानीय पत्थर है ये।
अच्छा, तो ये बताइए स्थानीय सरकारें क्या कर रही हैं पर्यटन के लिए यहाँ पे?
जी, अभी तक देखिए
जैसे तालाब तो अपेक्षाकृत कुछ शांत लग रहा है,
शांत है और जो है सफाई नहीं है इसकी, एक तरह से कहिए तो।
तो ये जो बाहर छतरियां बनी हैं ये भी तभी की बनी हुई है?
जी, तभी की बनी हुई है।
तो ये बीच बीच में ये मस्जिद और मंदिर कैसे आ गए इस परिसर में?
ये देखिए साम दाएं हाथ पे मस्जिद है, बाएं हाथ पे मंदिर है।
जी
तो ये तो तालाब का पूरा परिकोटा रहा होगा ना?
जी।
क्या ये पहले के ही बने हुए हैं मंदिर मस्जिद?
पहले के नहीं मंदिर जी, पहले के नहीं बने हैं, ये बाद में बनाए गए हैं।
ये देखिए, ये मस्जिद है, ये मंदिर है। अच्छा, कोई विवाद तो नहीं होता है इन सबको लेके?
जी। अब तो नहीं है।
अब नहीं है।
जी।
हाँ, विवाद नहीं होना चाहिए।
जी।
मंदिर मस्जिद विवाद कराएं तो वो काम के नहीं है।
जी।
अच्छा, तो ये तो शेर शाह के मकबरे का हो गया।
जी।
एक मैंने सुना है यहाँ पे कुछ शेर शाह का बनाया किला है, जिसकी प्रतिकृति में पाकिस्तान में किला बना था।
जी।
पाकिस्तान का जो किला है वो world heritage में आता है और यहाँ के किले का रख रखाव बहुत ख़राब है।
हम्म।
उसकी क्या कहानी है?
ये रोहतासगढ़ की आप बात कर रहे हैं।
रोहतासगढ़ जी।
जी। रोहतासगढ़ का चूँकि शेर शाह के उत्थान में बहुत बड़ा योगदान रहा, इसलिए उसने नया किला बनवा करके और उसका भी नामकरण रोहतास किया।
हम्म। हम्म।
आपसे बतलाएं, वो पाकिस्तान में भी है।
वो नया किला कहाँ बना है? अच्छा, हाँ बताइए बताइए।
जी। और ये जो यहाँ का वास्तव में किला है वो प्राचीनतम किला था।
अच्छा, तो उसका रखरखाव इतना खराब क्यों है?
और अभी वो वो दुनिया का भी, दुनिया का कह सकते हैं कि प्राचीनतम किला है, क्योंकि उसके प्रमाण हैं।
सरकार ने ध्यान क्यों नहीं?
प्रमाण यह है कि रोहतासगढ़ जो अभी वर्तमान में है वो चौदह कोस, मतलब कि लगभग 28 मील की परिधि है उस पहाड़ी की, और चारों तरफ से वो घेरा बनाया गया है उसको, या तो प्राकृतिक रूप से या फिर मानवीय रूप से।
अच्छा, अद्भुत है ये तो, सुनने में ही अद्भुत लग रहा है।
जी, अद्भुत है। और आपसे बतला रहे हैं कि वहाँ पर उसमें सात जगह अभी तक हमने जो खोज की है, सात जगह रॉक आर्ट साइट, मतलब कि शैलाश्रय हैं, शैल चित्र हैं जो पाषाणकालीन।
पाषाणकालीन, ये वेदों से भी कई हजार वर्ष पहले की बात हो रही है।
हाँ जी जी, पहले की बात कर रहे हैं, तो पाषाणकालीन अवशेष हैं।
हम्म।
और अभी हाल में 2017 में हमने वहाँ से मेगालिथ की खोज की, जो कि छः स्थल हैं वहाँ पर।
थोड़ा और बताइए विस्तार, मेगालिथ क्या होता है?
जी। मेगालिथ होता है मरने के बाद अपने पूर्वजों की याद में लोग जो है अपने पूर्वजों हाँ दबाते थे या उनके कुछ अवशेष लेकर के, हाँ जी, लेकर के और उसके ऊपर एक बड़ा पत्थर गाड़ देते थे, और पत्थर नहीं गाड़ते थे तो सर्किल बना देते थे पत्थरों से, उसके ऊपर छोटे छोटे पत्थर रख देते थे।
अवशेष दबाते थे जो, मृदुभान, उनके इस्तेमाल की चीजें और वो सब लेके। हाँ। हम्म। तो ये वो रोहतासगढ़ वाले किले में मिले हैं।
जी, किले में मिले हैं। तो इस तरह से वह प्राचीनतम किला है और उसकी जो संबद्धता है कहिए तो वो जुड़ती है पुराणों से।
हम्म।
अगर आप देखें तो उसको राजा हरिश्चंद्र के पुत्र रोहिताश्व से उसका क्रम जुड़ता है और वो त्रेता युगीन इस रूप में हो जाता है।
हम्म। अच्छा। अच्छा, एक मेरा आखिरी सवाल आपसे ये है कि जब ये सब इतना अच्छा सासाराम में है स्थिति, है ना, पुरातत्व की इन सब की, तो स्थानीय नागरिकों ने कभी इस तरह का जन दबाव नहीं बनाया कि इन चीज़ों पर ध्यान दिया जाए ताकि यहाँ रोज़गार का सृजन हो, देश और दुनिया के पर्यटक आए।
जी। जी, जन दबाव।
जो पर्यटक बोध गया तक आते हैं, यहाँ से मेरे ख्याल से कितना तीन घंटा लगता होगा गया बोध गया जाने में, तो बोध गया में दो ढाई घंटा तीन घंटा लगता है।
जी जी जी।
नहीं, आप दो घंटा बोल रहे हैं, हमने सड़क जोड़ के तीन कर लिया, सड़क और ट्रैफिक जोड़ के।
तो जो पर्यटक बोधगया तक आते हैं दुनिया भर के, वो सासाराम तो आ ही सकते हैं बड़ी संख्या में, लेकिन आमद मुझे बताया गया ज़्यादा है नहीं।
जी। जी।
तो इसको लेके कभी स्थानीय लोगों ने आंदोलन नहीं किया? अपने प्रतिनिधियों पर दबाव? नीतीश कुमार के सामने ये एक बड़ी समस्या रहती है, उसके पहले लालू और जगन्नाथ सबके सामने रही होगी कि कैसे बिहार के लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा रोज़गार यहीं मिले।
देखिए हम्म, हम्म, हम्म।
हाँ।
जी देखिए, अब जो दबाव बनाने की बात है तो सासाराम शहर के निवासी तो अकबर के समय में ही दबाव बना चुके हैं कि इसको बचाया जाए, क्योंकि आप देखिएगा सामने आपको हम दिखा रहे हैं दिल्ली दरवाज़ा है, आप आगे से चलिए दिखाते हैं।
अच्छा। हाँ।
वहाँ पर जब अकबर का शासन स्थापित हुआ तो उसके जो सैनिक थे वो आए थे कि इनको इस मकबरे को ध्वस्त कर दिया जाए क्योंकि ये सूरी वंश की निशानी है, और वहाँ से तोप जो है चलाया गया और जिसके चलते ये जो बाउंड्री आप देख रहे हैं ये बाद की बनी हुई बाउंड्री है, अंग्रेजों ने बनवाया है ये।
ये अकबर के लोगों ने तोड़ दी थी, ससुर अतिक्रमण दस्ता बना रखा था
जी ये जी, और ये जो है तोड़ने का प्रयास, वो दिल्ली दरवाजा है सामने जो जी पहले
वो सामने। रजत जी, आपको दिल्ली दरवाजा दिख रहा है? आप दिल्ली से आए हैं, इस दरवाजे से आप दाखिल होंगे, दिल्ली पहुंच जाएंगे।
ये जो है पहले Sher Shah Suri जो आज सड़क है, पहले यहीं से हाँ, ग्रैंड ट्रंक रोड, ये जो है पहले यहीं से यही जो है रास्ता था, और यहाँ से होकर के फिर इसके पीछे से और फिर शहर को पार करते हुए ये रास्ता जाता था।
ग्रैंड ट्रंक रोड। तो अगली दफ़ा जब आप जीटी रोड में दिल्ली से चंडीगढ़ के बीच जाते हुए पराठे निपटाएं, तब इस मकबरे में जिसके अवशेष धरे हैं उस बादशाह को ज़रूर याद करें। सूर्य डूब रहा है। हमारे प्रोडक्शन हेड रजत जी का ये फेवरेट नज़ारा होता है जो आज मिस हो गया। और किसका सूर्य ढलेगा, किसके सूर्य का उदय होगा, बिहार की जनता को तय करना है। लोकतंत्र के अलग अलग नज़ारे, अलग अलग पहर आपको दिखाते रहेंगे। इन सब के बीच हमें लगा कि बिहार के बारे में जो कई स्टीरियोटाइप बन गए हैं उनको तोड़ने का काम भी The Lallantop के ज़रिए हो। जब आप अगली दफ़ा अपनी bucket list बनाएं, घूमने की लिस्ट बनाएं, तब बिहार की ये नायाब जगहें हैं। क्या रजत जी पसंद आई आपको कि नहीं? हाँ, तो ये भी आपकी सूची में हो, इसका ख्याल रखें। हम आपको अतीत का इतिहास जो बन चुका है, जिसकी नए सिरे से व्याख्याओं की कोशिश हो रही है, और वर्तमान जो हर बीतते पल के साथ एक दरवाज़ा पार करता है और इतिहास की नगरी में बस जाता है, अपने हिस्से की ज़मीन तलाशता हुआ, उसकी कहानियाँ सुनाते रहेंगे। इस पूरी चुनावी यात्रा के बारे में और चुनाव के बहाने दूसरी यात्राओं के बारे में आपकी जो भी राय हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। आप देख रहे हैं The Lallantop.